हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मैं चैनल स्टेडी फोर एसेसी में फ्रेंड अब सरिफ एक दिन बचा है आपके एक्जाम्स के लिए डिस्क्रिप्टिव के उसके जितनी भी इंपोर्टन चीजे थी वो सारी इसके पहले मैं बता चुका हूँ अपने comment box देख रहा था तो उसमें काफी सारे questions और confusion थे बच्चों के मन में तो मैं उसको personally जाके मेरे जरी आंसर देना possible नहीं हो रहा था और अगर देता भी हूँ तो काफी ज़्यादा time उसमें लग रहा था सरिफ एक दिन बचा है तो मैंने सोचा कि जो important questions हैं जो common questions हैं बच्चों के बीच में जो repeat हो रहे हैं उनके उपर एक छोटा सा वीडियो बना दू ताके आप लोगों को direct वो पहुच जा है और direct उसका फाइदा आपको पहुच जाए तो कुछ हम लोग important questions देखेंगे जो बच्चे पूछ रहे हैं थोड़ा confusion दूर हो जाएगा ठीक है तो एक एक करके हम लोग देख लेते हैं अभी सबसे पहले तो जब सबसे ज्यादा पूछा जा रहा है वो है important topics कौन से होंगे important topics कौन से होंगे इसके उपर मैंने बहुत पहले ही वीडियो बना दिया है आपको अच्छे से explain किया है बहुत से बच्चों को personally मैंने message भी किया हुआ है लेकिन शायद आप तक अगर नहीं पहुचा है मेरा वो वीडियो वो list important topics की इसलिए आप लोग पूछ रहे होंगे क्या लिखें तो देखो friends दोनों भी important है मैं बार बार बोलता हूँ कि आपका content काफी matter करता है content अच्छा होना चाहिए अब दो बाते हैं देखो लेटर जो है ज्यादा तर maximum बच्चे लेटर ही करने वाले हैं तो ऐसे बहुत कम होंगे आप अगर ऐसे करते हो ता आप बाकियों से एक तो पहले examiner की examiner की नजर में पहले या अलग हो जाओगे ठीक है तो वो थोड़ा सोचेगा अच्छे marks देने का वहीं पे और दूसरी चीज कैसी है देखो फ्रेंट्स आपको नहीं पता कि exam में क्या आने वाला है आप उस हिसाब से आप एक imagine करके तयारी कर रहे हो कि यह आ सकता है यह आ सकता है ठीक है अगर वहाँ पे जाने के बाद में आप ऐसे की तयारी करके गए और ऐसा ऐसे का topic आया जिसके बारे में आ इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप तयारी दोनों की करके जाना है आपने आप देखो जो एकदम famous topics है जैसे अपना GST का हो गया उसके बाद तीन तलाग का हो गया दूसरे जो trending topic चल रहे हैं यह सब चीज़े तो आपने अभी पढ़ ली होगी ठीक है आप एक दिन पहले का तो चीज़े सीदे ऐसे लिखना तो ऐसे topic पर ऐसे आता है जो एकदम trending है जिस पर आपकी तयारी है तो आपको मैं suggest करूँगा कि आप जो है वो essay ही लिखो उसके बाद later अगर आपको नहीं ही जम रहा है essay तो फिर आप later का एक format होता है वो format आप समझ लोगे बीच में आपको दे later का अपना एक format होता है उसको follow करते जाओगे निकल जाएगा तीसरा question जो बन रहा है वो है कितने questions मिलेंगे कितने options मिलेंगे sorry अब options देखो finally ये तो SSC decide करेगा इसके पहले तो उसने 5-6 options दिये थे लेकिन यहाँ पर at least आपको 3-4 options देखने के लिए मिल जाएंगे यसा नही पिछली बार 6 दिया था तो इस बार अगर कम भी करेगा तो 3-4 करेगा एक दो पे तो आएगा नहीं ठीक है उसके बार चौथा question जो बन रहा है वो है address भी count होगा क्या तो देखो friends आपने boxes के अंदर जिस भी boxes के अंदर जो भी लिखा है वो सारे box count होने वाले हैं आपका इसी के word count होंगे या जो address वगेरा हम लोग लिख रहे हैं उसके भी words count होंगे तो पूरे के पूरे words count होने वाले हैं जाए वो address हो वो pin number हो वो date हो या पूरा के पूरा कुछ भी हो x y z तक नीच है वो सारे count होंगे ठीक है उसके बाद देख लेते हैं और कौन से questions बन रहे हैं अब 5 number पे है कि 77 जैसे word 77 जैसे words हमको अलग-अलग box में लिखना है या एकी box में लिखना है तो इनको आपको एकी box में लिखना है जो अभी आपके हाइपिन वाले words होंगे उनको आप में एकी 77 पास पास आस पास ऐसे जो words है काफी बच्चे पूछ रहे थे आप सब को जाक या कोई एक हाँ ये काफी ट्रेंड में आ रहा है questions क्यूंकि कुछ regions के जो admit card है उनके उपर essay and letter इस तरह से पूछा गया है essay and letter इस तरह से दिया हुआ है और कुछ जगा पे essay oblique letter इस जगे पे दिया है तो essay oblique letter अगर लेंगे हम तो समझ में आता है कि हाँ ठीक है ये कोई एक करना है लेकिन end का मतलब हो जाता है दोनों करना है तो ये confusion बना हुआ है तो confusion की जरूरत नहीं है आपको timing वहाँ पे दिख रहा है कितना है 30 मिनट आपको marks दिख रहा है कि 50 marks है उसके बाद अगर हम starting की notice में जाएंगे तो पहले जो notice notification डाला था website के उपर SSC ने उसमें उसने oblique दिया था यानि या तो ऐसे या तो later करना था तो वो सारी चीज़े देख के बेफिकर हो जाओ अगर end दिया हुआ है तो वो गलती से है आपको कोई एक ही वहाँ पे लिखना है ठीक है उसके बाद देखेंगे number 7 क्या है सेवा में अलग-अलग लिखना है क्या और सेवा मे लिखना है कि नहीं यानि जो सेवा में हम लोग starting में address के बाद नीचे लेटर ये sorry sender address के बाद date के नीचे हम लोग सेवा में लिखते हैं वो क्या लिखना compulsory है और अगर लिखना है तो उसको एक box में लिखना है या सेवा अलग box में लिखना है और में अलग box में लिखना है तो देखो friends, सेवा में लिखना compulsory नहीं है, लिखते हो आप तो भी कोई problem नहीं है, नहीं लिखते हो आप तो भी कोई problem वहाँ पर नहीं आने वाली है, यह optional है, ठीक है, अगर सेवा में लिख रहे हो, तो आपको अलग-अलग box में लिख लो, आप सेवा अलग box में या में लिखना है लगाकर यानि लाइन के उपर इस तरह का आपका box है यहाँ पे आप लिख रहे हो और तो यह ऐसे लिखना है वहाँ पे आपको ठीक है उपर पर अच्छा command है आप उस language में लिखो आपको अच्छे marks मिलेंगे आपकी body अच्छा होना चाहिए आपका content अच्छा होना चाहिए आपकी writing अच्छी होनी चाहिए बस examiner को देखके और पढ़के अच्छा लगना चाहिए 10th level के base तक बस graduate level की job नहीं है यह ठीक है तो normal साधी simple language अच्छा content रखो किसी भी language में आप लिखो आपको marks बराबर ही मिलेंगे अच्छा ब्राइटिंग के marks मिलते हैं क्या बिल्कुल writings के आपके 2-3 marks बिल्कुल मिलते हैं आपके इसी तरह body के marks मिलते हैं उसके बाद जो आपका एक flow होता है उसके marks होते हैं subject के marks होते हैं किस तरह से ssc जो है आपके 150 words का आपका later होता है और 250 words का आपका ऐसे होता है अब SSC 50 marks को किस तरह इसके अंदर divide करता है यह पूरा अच्छे से समझना अगर आपको है तो उसके उपर मैंने एक वीडियो बना दिये अच्छी खासी पूरा explain किया है कि writing को कितने marks है उसके अंदर paragraphs को कितने marks हैं body को कितने marks हैं centers address को कितना यानि किस हिसाब से 50 marks divide होते हैं उसके उपर वीडियो बना दिये उसका भी link नीचे है अगर आपको देखके समझना है तो आप वहाँ से जाके समझ सकते हो ठीक है आगे चलते हैं नीचे क्या है कि blank box भी count होगा क्या यानि आप paragraph जो लिखते हो इस तरह से आपके boxes होते हैं यहाँ पे आके आपका paragraph खतब हो आप नीचे से start कर रहे हो इसको आपने छोड़ दिया तो यह जो blank box है यह count नहीं होगा काफी बच्चे बोल रहे थे कि sir वो भी count होगा क्या वो भी होगा क्या तो नहीं जिन boxes के अंदर आपने लिखा है सिर्फ और सिर्फ वही box count होने वाले हैं ठीक है आगे चलते हैं देखते हैं और क्या है 150 या 250 वर्ट से ज्यादा लिखा तो क्या होगा यानि ऐसे हमारा लिखते लिखते flow में जा रहे हम लोग लेकिन 150 पे complete नहीं हुआ 2-4-5-10 वर्ट आगे बढ़ गए या और लेटर में 150 के जगा 155-5-6 होगए तो क्या होगा देखो पाट-दस वर्ट अगर बढ़ गए तो वहाँ तक ठीक है 10% का relaxation तक या पाट-दस वर्ट पहले खतब हो गया तो भी वहाँ पर चलेगा लेकिन अगर उससे ज्यादा होता है तो सीधे-सीधे आपकी copy या तो चेक नहीं होगी या फिर negative marking आपको वहाँ पर चली जाएगी selection आप भूल जाओ examiner क्या करता है देखो सबसे पहले इस तरह से आपकी sheet वहाँ पर दी रहेगी इस तरह से ठीक है इस तरह से वहाँ पर दीया रहेगा यह समझा आपका एक page आप इसमें कितने boxes है देख लो 1,2,3,4,5,5,10,15,20 20 boxes है इस तरह से वह देख लेगा कि एक page के उपर अगर यहाँ पर मैंने 20 बताया उनके इसमें लगबग अगर 100 boxes है तो वह देख लेगा कि आपको ने अगर ऐसे लिखा है तो आपका धाई page में हुआ है के नहीं हुआ है क्योंकि एक page में अगर 100 boxes है तो धाई page में 250 boxes है तो वह देखेगा आपने ऐसे लिखा है धाई page में complete हो रहा है के नहीं हो रहा है आपका ऐसे पौने 3 page तक भी गया है तो ठीक है लेकिन वो देखेगा अगर के 3-4 page तक आपका ऐसे चला गया है तो वहीं पर आपको मार देगा wrong क्योंकि पता है selection होने वाला नहीं है आपका हो सकता है copy वहाँ पर check नहीं हो ठीक है इसी तरह later है तो वो देख लेगा आपका देड़ page से जादा तो नहीं हो रहा है जादा हो रहा है दो page तक भी गया तो ठीक है बहुत अगर 2 से आगे जा रहा है X अलग Y अलग और Z अलग box में ऐसा नहीं करना है ठीक है 15 नमबर पे क्या है wrong हुआ तो क्या होगा देखो यानि किसी box में आपने लिखा यहाँ पे and लिख दिया ठीक है आपको यहाँ पे लिखना था कुछ और अब यह होगा आप सीज़े सीदे इसको cut कर दो और next box में आप लिख दो लेकिन होगा क्या पता है क्या आपके marks जैसे आप यह cut कर रहे हो तो उसके साथ में आपका marks भी कम हो जाएगा ठीक है है एक एक चीज़ का एक पॉइंट का वहाँ पे आपको ध्यान से लिखना है और हर एक पॉइंट का हर एक चीज़ का महाँ पे marks है personal information आपको गलती से भी ने डालनी है इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से unfair news के charges लग जाते हैं और आपकी copy change चेक नहीं होती out of marks आपके रहते हैं फिर भी आपको वहाँ पे zero marks एक अंडा से दिया जाता है ठीके काफी बच्चों के साथ ऐसा हुआ है उन्होंने copy मंगवाई मंगवा के बाद देखा तो पता चला कि ठीके personal information चली गई थी जैसे एक बच्चे ने name के जगा पे गलती से अपना नाम डाल दिया बाद में cut करके वहाँ पे उसने दूसरा imaginary नाम डाला लेकिन चुके पहले उसने अपना नाम use किया था और वहाँ पे दिख रहा था वो इसलिए direct उसको unfair news डाल दिया और fail कर दिया गया था ठीक है आगे देखेंगे end का जैसे words अलग box में लिखना है क्या जी बिल्कुल का की कू के और इधर ये सारे words जो है ये अलग-अलग box में आपको लिखना है एक में मिला के नहीं लिखना है की का जो भी रहेगा वो सारा अलग-अलग box में लिखना है ठीक है तो ये जो main-main questions थे जो जादे पूछ रहे थे बच्चे हो सारे मैंने आपको बता दिये और भी कुछ questions थे विए वो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बता दिया था वो भी डालके और जो कुछ अभी बच गए होंगे questions वो आप नीचे comment box में पूछ सकते हो थोड़ी गरदी कम हो जाएगी तो मैं आपको उसका answer दे सकता हूँ ठीक है और कोई important चीज आपको चाहिए रहेगी वीडियो के जरीए तो आप वो भी comment box में नीचे बोल सकते हो मुझे एक दिन है अभी हमारे पास उसके वारे में भी मैं आपको वीडियो प्रोवाइट कर दूँगा तो आप एकदम ताखत लगा के महनत करो एक दिन बचा हुआ है पूरे एक पूरे 24 गंटे आप डाल दो उसी के अंदर क्योंकि ये 24 गंटे आप वापस नहीं आएंगे ठीक है आपका प्रिलिम हो बहुत से बच्चों का होगा पहली बार निकला होगा बार बार निकलेगा इसके बाद vacancy कब आएगी नहीं आएगी पता नहीं आपका निकला है तो 24 गंटे को एकदम 48 गंटे बना के पढ़ाई क दरो एक दिन नहीं सोगे कोई फरक नहीं पड़ेगा ठीक है पैटन पर ध्यान दो ज्यादा स्ट्रेस भी मतलो यह नहीं कि एकदम आप स्ट्रेस में चले जाओ डिप्रेस हो जाओ वो भी नहीं करना है फ्रेश माइन लेके जाओ अच्छे से एक्जाम दो बिल्कुल जो आपको आगे चलके मिलता रहेगा और S.S.C. पे जो भी नहीं नोटिस वगेर आती रहेगी उसका भी आपको वीडियो सबसे पहले यहाँ पर मिलता रहेगा तो चैनल आपने अभी तक हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले उसको आप सब्सक्राइब कर ले ताक